Hello and welcome friends, Open Office Calc सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो Open Office Calc की है Open Office Calc में एक ही वीडियो में हम Lookup से Related सारे FORMULA's को Analysis करेंगे देखेंगे कि ये FORMULA's हम कैसे यूज करेंगे इसके पहले मैंने एक ही करके अलग-अलग वीडियो में ये सिखाया है लेकिन एक ही बार में मैंने अभी तक आपको ये चीजे नहीं बताई है तो इसमें हम सारी वो चीजे सिखेंगे तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो को skip मत किजेगा क्योंकि अगर आप beginner हैं अगर आप skip करेंगे तो चीजे समझ में नहीं आएंगे तो चलिए यह start करते हैं यहाँ पर मैं type कर देता हूँ role number यह लिखा मैंने role number तो यहाँ पर student का role number आएगा means कि हम role number के base पे find करेंगे आप इस data को यहाँ पर एंटर कर रहा हूँ आप चाहे तो कहीं और भी लिख सकते हैं यहाँ पर भी लिख सकते हैं ठीक है तो यही पर लिख देते हैं और यहाँ पर आते हैं अब यहाँ पर कर देता हूँ मैं name of student तो यह लिख दिया मैं name of फिर लिखा मैंने student ओके तो यह इतने subject को subject 2 लिख देता हूँ, आप Hindi English Maths इस तरह से करके भी लिख सकते हैं, no problem, ठीक है, अब इन्नों को select करके और यहां से drag करवा देता हूँ, ताकि यह जो है, आगे इसी series में subject 3, subject 4, subject 5 आता चला जाए, यहाँ पर total को calculate करेंगे हम, ठीक है, जो कि हम पहले भी सीख चुके ह total को calculate करना, और फिर इसके आगे आएंगे, तो यहाँ पर average calculate कर लेते हैं, इतनी चीज़ें हम calculate करेंगे, यहाँ पर पहले roll number लिख लेता हूँ, तो यहाँ पर लिखा मैंने 1, और यहाँ पर कर देता हूँ 2, दोनों ही को करता हूँ select, और select करने के बाद हमें क्या करना है, simply इसको drag करवा देना इस तरीके से, यह देखिए, यह वहाँ तक ले सकते हैं, इसके बाद यहाँ पर आएंगे, तो यहाँ पर students के नाम हमें fill करने होंगे, तो यहाँ पर randomly मैं जल्दी से कुछ नाम fill कर लेता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत सारे नाम ह generate कराने के लिए, यहाँ पर मैंने लिखा 90 और यहाँ पर 5, ठीक है, ध्यान रखना है कि आपको semi colon देना है बीच में, कॉमा नहीं लगाना है, ठीक है, यह open office calc है, ठीक है, इसलिए, यहाँ पर अब इसको drag करवा लेता हूँ, left, right side की तरफ, यह right side की तरफ drag कराया, फिर इस change हो जाता है, number क्योंकि यह formula हमने use किया है, इस वज़े से यह change हो जाता है, तो इसको copy करके, और फिर हमें जाना है paste special पर, नीचे आपको paste special दिखाए पड़ा है, यहाँ पर चले जाए, और इसे आप क्या बना दीजे, यह actually में है formula, आप इसे बना दीजे number, तो सब से tick हटा दीजे, date and time से tick हटा दीजे, text से हटा दीजे, और इसे सिर्फ रहने दीजे number, तो बस यह बन जाएगा number, yes कर दीजे इसको, ओके, तो अब यह देख सकते हैं, हमारे पास यह पूरा data आ गया है, अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर total कर लेते हैं, तो total करने के लिए easy quality का निशा आएगा, total आने के बाद यहाँ पर double click कर देंगे, तो हमारा बाकी का भी आ जाएगा total, नीचे, ठीक है, फिर average, same वही तरीका है, calculate करने का, जो की, बहुत सारे वीडियो में हम पहले ही देख चुके हैं, ठीक है, तो यह average भी calculate कर लेते हैं, तो यहाँ से सुडू करना है, और यहाँ से drag करते हुए, आगे बढ़ते चले जाना है, यहाँ तक, बंद करेंगे bracket को और interface करेंगे, और interface करने के बाद क्या करना है, यहाँ से इसको drag करवा देना है, ठीक है, यह double click कर देंगे, तो भी हमारा average आता चला जाएगा, तायोग की बात समझ में आ रही होगी, यहा करना है, इस पर border लगाना है, तो पूरे data को आप कर लिजे, select, यहाँ से मैं पूरा data कर लेता हूँ, select, कुछ इस तरीके से, तो यह data select कर लेने के बाद आपको कहा जाना है, यहाँ पर आना है, और यहाँ आपको मिल जाएगा all border, बस border बना दीजे, अब देखेंगे कि इस प formula, we look up कैसे use करते हैं, देखिए, we look up use करने के लिए, यहाँ पर आप we look up यानि vertically look up करेंगे, किस तरह से look up करेंगे, vertical look up, तो vertical look up का मतलब आपको side से लेना है, ठीक है, यह जो side में roll number दिख रहा है, at the very left side, आपको लेना होगा कोई यह, ठीक है, तो यहाँ पर मैं type कर देता roll number, roll number, जिस तरह से वहाँ पर type हुआ है, title में, उसी तरीके से यहाँ पर भी मैं type कर देता हू, roll number, फिर यहाँ पर कोई एक subject का नाम, कुछ भी लिख देते हैं, like हम लिख देते हैं, total, ठीक है, तो यह कर दिया हमने total, ओके, दोनों चीज़े हमने कर दी है, ठीक है, यहाँ पर cursor को रखना है, ठीक है, is equal to का निशान लगाना, we look up कैसे लगाते हैं, वो बता देता हू, we look up, यह लिखा हमने, bracket को open कर लिजे, यहाँ पर क्या करना है, आपको, कहरा है, search criteria, side से लेना है, तो roll number जो हम यहाँ पर लिखेंगे, वही चीज आनी चाहिए, ठीक है, बात समझ कम नईक भी जादा, ठीक है, पूरा data आपको कर लेना है, select, तो यहाँ पर पूरा data मैंने कर लिए, select, ठीक है, और पूरा data select करने के बाद क्या करना है, आपको, simply यहाँ पर आना है, जहाँ पर हम formula लगा रहे हैं, यह देख सकते हैं, अब यहाँ पर हमको एक एक को fix करना ठीक है, यानि कि यहाँ पर हम absolute sell address की बात करेंगे, यहाँ पर लगा दिया dollar, और यहाँ पर भी लगाना है dollar, ठीक है, फिर यहाँ पर भी dollar लगाना है, यह देख सकते हैं, आई के ठीक पहले, तो आई के ठीक पहले लगा देते है dollar, और फिर 23 के ठीक पहले dollar लगा देंगे, तो यह लगा दिया dollar, और dollar लगानेक बार कॉमा दे दिया हमने, अब column का, आपको total देखना है, क्या देखना है, तो आप total यह हमारा, तो total का column नंबर क्या है, आपको count करना होगा, यहां से count करिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, آठ, यानि total का column number 8 है अगर आपको average देखना है roll number 1 का या 2 का या किसी भी roll number का average देखना है तो आपको क्या करना होगा total के लिए हमें 8 लिखना होगा अगर आपको average देखना है किसी भी roll number का average देखना है तो वहाँ पे 9 type करना है ठीक है अभी फिलाल मैं type कर लेता हूँ 8 जैसा कि मैंने पहले बताया था आपको exact match के लिए 0 लिखते हैं तो यहाँ पे लिख दीजे 0 bracket को close कीजिए और interface कीजिए जैसे ही interface करेंगे तो यहाँ पे यह आगया है error अभी error क्यों आया है इसके पीछे मैं reason आपको बता देता हूँ actually जो excel users है उनको आदत होती है excel use करने की नकी open office calc use करने की तो वहाँ पे वो क्या करते हैं comma दे देते हैं यही पर हो जाती है गलती यहाँ पर आपको लगाना है semicolon ठीक है और यहाँ पर भी लगाना है semicolon यहाँ पर comma नहीं देना है ध्यान देजिएगा semicolon लगा दिया आप interface कीजिए यहाँ पर आगिया है na na क्यों आया इसके पहले excel के वीडियो में मैंने बताया था na क्यों आता है not applicable error क्यों आता है क्योंकि यहाँ पर कोई value नहीं मिल लगी है इसको अगर हम one दे देते हैं आप देखिए यहाँ पर answer आजाएगा आपका 265 number राम का कितना marks है यहाँ पर मैं select करता हूँ और यहाँ पर इसको highlight करता हूँ एक अलग color से तो यह देखिए राम के कितने marks है 265 ठीक है अब यहाँ पर roll number change कर देता हूँ तो मालीजे roll number 20 की बात कर रहे हैं तो यह 20 जैसे ही करेंगे तो 282 marks है जिनका भी roll number 20 है उनके 282 marks है तो यहाँ पर देखिए roll number 20 किसका है सुभम का है और इनके कितने marks है यहाँ पर इसको मैं एक दूसरे color से highlight कर देता हूँ यह देखिए कुछ इस तरीके से यह देखिए यहाँ पर इनके कितने marks है 282 है इसी तरीके से 19 कर देते है तब क्या होगा यह देखिए यह मैंने कर दिया 19 तो 19 करेंगे तो 265 यहाँ पर देख सकते है 265 है तो आयोब की बात समझने आई होगी कि यह कैसे calculate हो रहा है अब बात कर लेते हैं अगले पढ़ाओ के बारे में तो अगला पढ़ाओ हमारा क्या है कि हम नहीं चाहते कि हम बार-बार गिन करके और row या column की बात करें हम बार-बार गिनना नहीं चाहते तब कैसे यह होगा तो यहाँ पर इसको हटा देता हूँ, यह formula समझ में आ गया होगा, अब यहाँ पर फिर वापिस से लगाते हैं, we look up, ठीक है, हम गिनना नहीं चाहते हैं, हमारी प्रात्मिक्ता यह है कि हम गिनेंगे नहीं, गिन करके नहीं लगाएंगे, जैसे अभी हम गिन रहे थे न, जैस किसके लिए भी उपाए हैं, मैं बताता हूँ, देखिए, सबसे पहले, तो यहाँ पर आप roll number को select कर लिजिए, यह तो select करना ही करना है, कॉमा देंगे, अब ध्यान रखिएगा, कॉमा नहीं देना है, semi colon देना है, तो semi colon दे दीजिए और पूरा data कर लिजिए select, यहाँ से कर नएक भी ज्यादा, ठीक है, तो यह 20 तक का पूरा data हमने select किया है, अब इसको fix करना है आपको, तो fix वाला काम कर लेते हैं पहले, तो यहाँ उपर आते हैं, अब यहाँ पर A के ठीक पहले लगेगा dollar, ठीक है, A के ठीक लगेगा dollar, और 3 के भी पहले लगेगा dollar, ठीक है, फि अब यह काम हो गया है आपका, अब यहाँ पर आपको comma नहीं देना है, semi colon देना, यह बात ध्यान रखनी है, फिर आप लगाईए, यहाँ पर match का formula, M, A, T, C, H, ठीक है, जैसा कि आप Excel में लगाते थे, अब यह match क्या करता है, यह आपको row या column के बारे में जानकारी देता है कि row number या column number कौन सा है आपका, ठीक है, तो यहाँ पर लगा देते है match, अब match क्या कहता है, match यह कहता है, कि आपको जानना क्या है, तो हमें क्या जानना है, हमें total जानना है, तो यह total यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, तो इसको select कर लेते हैं, तो यह हमें क्या बताएगा, total का column नंबर बताएगा, हमें कॉमा देते हैं, अब total कहा लिखा हुआ है, यह title total तोटल कहा दिया हुआ है, वो यहाँ पर दिया हुआ है, यह देख सकते हैं, यह पूरा हिस्सा, title वाला सिर्फ, ना एक भी कम, न एक भी जादा, इसको select कर लिजेंए, पूरा हिस्सा यह, तो यह select कर आप यहाँ पर इसको fix करना है dollar लगा करके तो यहाँ dollar लगा दिया यहाँ dollar लगा दिया यह बन गया absolute sell address ठीक है कुल मिला कर यह कहना है तिसे आप absolute बना दीजे यानि कि row और column दोनों को fix कर दीजिए आप ओके तो यह आई भी हो गया और फिर बाकी का बचा जो है उसको भी हम कर देते है fix ओके अब यह पूरा formula हो गया ऐसा ही अब हमें enter भर press करना है तो यहाँ देखेंगे कि यहाँ 265 आ चुका है 19 row number जिनका भी है यहाँ पर देख सकते हैं पूजा नाम लिखा हुआ है तो इनका अगर देखेंगे तो यहाँ पर marks कितना आया हुआ है आप देख सकते हैं यहाँ 265 नमबर है अगर हम roll number यहाँ पर change करते है ठीक है या फिर हम मालीज यह EC को change कर देते है टोटल हटा देते है यह टोटल हटा दिया value मिली नहीं तो यहाँ पर देख सकते हैं 53 एनी प्रब्लम ठीक है न यहाँ तक समझ में आ गई बात अगर आप कुछ और लाइक यहाँ से आप change कर देते है रोल नमबर change कर देते है मालीज यह रोल नमबर हटा दिया हमने आ गया अब मालीज यह रोल नमबर 5 का देखना है तो यहाँ पर जैसे ही 5 प्रेस करेंगे तो 5 का average आ जाएगा तो यहाँ पर देखिए 5 का average आ गया है और रोल नमबर 5 किसक अब हम बात करेंगे VLOOKUP के बाद HLOOKUP की ठीक है तो HLOOKUP को कैसे यूज किया जाए तो यहाँ पर HLOOKUP लगाता हूँ आपको दिखा देता हूँ HLOOKUP कैसे यूज करते हैं तो यह लगा दिया HLOOKUP ठीक है HLOOKUP लगाने के बाद हमें क्या करना है जैसे ही h look up लगाएंगे तो हमें यहाँ पर horizontally look up करना है तो पहले हम roll number को select कर रहे थे ठीक है? पहले हम roll number को select कर रहे थे अब हम directly average को select करते है ठीक है? इसमें क्या करेंगे? हम average को select करेंगे तो यह average जिनका है ठीक है? इसके बाद semicolon लगाया हमने और अब हमें पूरा data select करना है वहाँ पर भी पूरा data select करना होता था यहाँ पर भी हमें पूरा data ही select कर लेना है ठीक है? तो यह हम select कर लेते हैं पूरा data कुछ इस तरीके से यह select कर लिया पूरा data यहाँ पर हमें लगाना है dollar sign तो यह dollar sign लगाया हमने और यहाँ पर 3 के पहले भी लगा दिजिए $証ाइन, और फिर यहाँ I के ठीक पहले भी लगा दिजिए आप $ OAKY, तो यह लगा दिए $証ाइन, और 23 के ठीक पहले भी $証ाइन लगा देते हैं, ताकि यह बन जाए Absolute Sell address, Semicolon लगाएंगे, और फिर हम क्या करेंगे रो नमबर काउंट करेंगे रो नमबर किन का चाहिए ठीक है तो यहां से काउंट कीजिए यह हो गया पहला ठीक है यह दूसरा हो गया तीसरा हो गया चौथा हो गया रो नमबर 4 का हमें देखना है तो यहां पर जैसे ही 4 type करेंगे, कॉमा देंगे यहाँ पर जैसे 4 type करेंगे, semi-color लगाएंगे 0 देंगे, bracket को close करेंगे और enter press करेंगे, तो यहाँ पर आ गया है na, क्योंकि value इसे नहीं मिल रही है, जिसके वज़े से यह आ रहा है na, ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्या करना है यहाँ पर हमें ले लेना है average, ठीक है, तो यह चीज़ हमें ध्यान देनी है तो यह formula हमने ले लिया है और ना कर लेने के बाद, अब हमें row number पता करना है, देखिए row number कौन से वाले का हमें average पता करना है, row number कौन सा तो देखिए, यह जो 3-4 लिखा हुग है सचीन का row number 4 है, तो अगर हम यहाँ पर row number 4 लिखते हैं semi-color लगाते हैं और 0 देते हैं bracket को close करते हैं और enter press करते हैं तो देखिएंगे कि सचीन का जो average है, वो calculate होकर आएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं यह जो सचीन का average है, वो कितना है, 37.6 है यहाँ पर कितना आया हुआ है 37.6, 37.6 तो इस तरीके से आप h look up का use कर सकते हैं, क्या h look up में match formula भी use हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है जब हम v look up लगा रहे थे तो row number को select कर रहे थे, ठीक है इसमें हम average कुछ करते हैं select यहाँ उल्टा काम होगा, ठीक है अब क्या करना है, यह पूरा data आपको लेना है selection में, कुछ इस तरीके से आप पूरा data ले लिजे selection में एक बार आप पूरा data select कर लेंगे तो फिर आपका काम हो जाएगा अब यहाँ पर इसको fix करने की बारी है तो सब के पहले dollar लगा दीजे row और column दोनों ही के पहले आपको लगाना है dollar तो इस तरीके से जैसे मैं लगा रहा हूँ वैसे आप भी लगा दीजे row और column दोनों ही के पहले dollar ताकि यह हो जाए fix fix करने के लिए हम लगाते है dollar जैसा कि आप जानते ही है तो यह लगा दिया है हमने dollar और अब यहाँ पर लगाता हूँ semicolon semicolon देने के बद क्या करना है हमें अब लगाना है match का formula तो match का formula अब use कर लेते हैं इस बार हमें क्या करना है इस बार हमें select करना है row number को ठीक है हम जानना चाहते हैं कि जो row number 5 है उसका हमें पता करना है row number ठीक है तो यह हमने सेलेक कर लिया और बाकी का काम तो यहां से हो जाएगा यह row number है सारा तो जितना भी row है उस पूरे row को सेलेक कर जाएए आप ठीक है नएक भी कम नएक भी ज़्यादा अब यहां पर आने के बाद इनको fix करने की बारी है तो इनको भी कर लेते हैं fix कुछ इस तरीके से जैसा कि आप देख सकते हैं यह हमने fix किया फिर इसको भी हम fix कर लेंगे कुछ इस तरीके से यहां पर देख सकते हैं इसको भी कर लिया हमने fix इन सब को fix करने के बाद फिर यहां लगाना है आपको एक semicolon semicolon दे दिया 0 दे दीजिए क्योंकि exact match चाहते है semicolon लगाईए फिर 0 दे दीजिए क्योंकि H look up के formula को करना है पूरा जैसे ही enterprise करेंगे तो यहां पे देखेंगे result आपका result आ चुका है roll number 5 जिनका भी है उनका average कितना है 38.54% अब अगर मैं यहां से roll number हटा देता हूँ यह 5 हटा देता हूँ और यहां पे कर देता हूँ 7 तब क्या होगा यहां पे 7 कर दिया अभी मैंने enter नहीं प्रेस किया है देख सकते हैं दोनों ही जगा ने not applicable कितना है आप देख सकते हैं यहां 42% है तो यह दोनों ही जगा average ही दे रहा है ठीक है तो यह कुछ इस तरीके से हो जाएगा आयोप की बात समझ में आ रहे होगी match formula इस तरीके से use हो सकता है अब बात कर लेते हैं columns के साथ we look up को कैसे use किया जाए we look up और column formula कैसे use करें तक कि हम एक ही बार में पूरा data फेज करा सकें इसकी बात कर लेते हैं ठीक है अब हमारी सोच यह है कि हम एक ही बार में एक student का पूरा data लेकर के आए वो कैसे संभव होगा तो पहले हम क्या करते हैं data लेने के लिए हम उपर का जो heading है उससे हम कर लेते हैं copy यह हमने कर लिया copy यह copy हो गया अब नीचे आते हैं इस heading को paste कर देते हैं तो यहाँ पर मैं कर देने वाला हूँ इसको paste तो यह कर दिया मैंने इसको paste ठीक है हमारे पास पूरी heading आ गई है अब यहाँ पर roll number आपको दिख रहा है और बाकी की सारी चीज़े आपको दिख रहेंगे ठीक है अब हमको formula कैसे use करना है वो बता देता हूँ आपको ठीक है सवाल number 2 हमारा यही है कि हम यहाँ पर roll number type करें और हमारा पूरा data आ जाए मतलब एक student का subject 1, 2, 3, 4, 5 और total और average सब कुछ एक ही बार में आ जाए अगर आपने minimum, maximum या percentage वगरा और भी कुछ calculate किया है grade वगरा तो वो भी आ जाए तो फिलाल तो हमने average तक ही calculate किया है और यह formula हमें लगाना है यहाँ पर तो easy quality का निशान लगाते हैं यानि कि पहले तो हम column को fix कर देते हैं डॉलर लगा करके और फिर अब row को fix कर देते हैं डॉलर लगा करके यानि दोनों ही चीजे हो गई है fix अब हमें यहाँ पर लगाना है semicolon तो यहाँ पर आकर के हम लगा देते हैं semicolon कुछ इस तरीके से यह लगा दिया semicolon, अब हमें क्या करना है, अब हमें पूरा का पूरा column को select कर लेना है, जो भी आपका पूरा हिस्सा है न, data आपका पूरा जो है, उसको पूरा select कर लिजे, पूरा data select कर ये, ठीक है, तो यहां से मैं कर लेता हूँ, पूरे data को select, कुछ इस तरीके से, ठीक है, और यहां पर bracket को open करूँगा, और यहां पर आप देखेंगे, यह जो उपर, यह header दिये हुए है, इन दोनों headers को मैं करूँगा select, कुछ इस तरीके से, ठीक है, अब यह दोनों headers select हो गया है, तो अब हम नीचे देखते हैं, फॉर्मूले में क्या आया हुआ है, फॉर्मूले के बाद, यहां पर bracket को close करेंगे, और लगाएंगे semicolon, और लगाएंगे 0, और इसको लगाने के बाद, आपको press करना है, enter, ठीक है, क्या press करना है, क्येवल और क्येवल enter प्रेस करना है आपको, ठीक है, जैसे यह enter प्रेस करेंगे, तो यहां पर तो कोई value मिल नहीं रही है, जिसके बज़े से यह आ रहा है N Error, ठीक है, अब अगर हम यहाँ पर 4 लिखते हैं, तो अब देखेंगे यहाँ पर राजू आ गया है, अब देखते हैं 4 रोल नमबर राजू का है की नहीं है, तो उपर चलते हैं, अब यहाँ पर आते हैं और यह देखिए, यह रोल नमबर 4 किसका है, यहाँ पर मैं पूरे रोल को हाईलाइट कर देता हूँ, एक डिफरेंट कलर से, ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, कि यह जो रोल नमबर 4 है, वो राजू का ही है, देख सकते हैं, यह राजू लिखा हुआ है, अब देखिए कमाल, यहाँ पर मैं जाओंगा, और जो answer हमारा आया हुआ है उसको यहां से मैं करवाऊँगा drag ठीक है तो यह मैंने करवाया इस तरीके से drag यह देखिए यह drag करवाता हुआ चला जा रहा हूँ ठीक है average तक आजाएंगे पूरा और अब देखेंगे कि इनका पूरा जो detail है वो आपको मिल जाएगा ठीक है total इनका देख सकते हैं 219 है और यहां पर average 43.8 आया हुआ है तो यहां पर देख लिजिए नीचे आ करके same result आपको मिलेगा ठीक है 43.8 और यहां 219 नमबर अगर मैं यहां पर name रोल नमबर चेंज करता हूँ पूरा ही result हमारा चेंज हुए 33% रोल नमबर वन का है की नहीं है देखिए यह राम है इनको yellow color में highlight किया है मैंने और 53% है 265 नमबर है total देख सकते हैं यहां पर देख लिजिए नीचे ठीक है तो आयोब के बात समझ में आ रही होगी कि यह कैसे calculate किया अब देखिए यहां प अब को समझ में आ गयी होगी कि यह कैसे करना है आपको ठीक है । अगर यहां पर roll number two हमने कर दिया तो यहां पर देख सकते है 230 आ गया है ठीक है अगर हम फिर यहाँ पर roll number change करते है like 3 कर देते हैं देखिए यहाँ पर 3 किया अब यह न है क्योंकि enter नहीं प्रेस किया जैसे ही बाहर क्लिक करेंगे तो यह देखिए 3 का जो total है वो 188 आया हुआ आई एक बार check कर लेते है roll number 3 का 188 है या नहीं तो यहाँ पर देख सकते है यह सचिन यह देखिए यहाँ पर तो यहाँ पर देख सकते है 188 marks यहाँ पर दिखा रहा है यानि कि बलकुल सही है हमने जो calculate किया है वो बलकुल right है तो आई होग की बात समझ में आ रही होगी कि यह कैसे calculate करना है ठीक है अब माल लीजिए कि total के जग़ा कुछ और calculate करना हो like average calculate करना हो या कुछ और calculate करना हो तो आते हैं नीचे अब माल लीजिए average calculate करना है यह नहीं का तो आपको क्या करना है is equal to look up फिर से लगाना है इस तरीके से look up ठीक है तो यह लगा दिया हमने look up अब look up लगाने के बाद करना क्या है कि इसको select कर लेना है role number 3 ठीक है अब role number 3 के जग़ा कुछ और भी हो सकता है semi colon लगाई दीजेगा ठीक है और फिर ये पूरा data select करना है ध्यार लखना है कि title हमने ले रखा है तो title हमें नहीं select करना और ये पूरा data कर लीजे इस तरीके से select ठीक है ये select कर लिया select करने के बाद इस बार हमें average calculate करना है तो semi colon लगा देंगे यहाँ पर तो ये लगा दिया हमने semi colon कुछ इस तरीके से ठीक है और semi colon लगाने के बाद यहाँ से इसको select कर लेते हैं पूरा average ठीक है last तक तो यह select कर लिया हमने अब bracket को कर दी जी close अब close करने के बाद आपको सिर्फ enterprise करना है जैसे enterprise करेंगे तो देखेंगे रोल नमबर 3 का average 37.6 37.6 क्या यही है एक बड़ चेक करते हैं तो यह देख सकते हैं यहाँ पर रोल नमबर 3 यही है और इनका average 37.6 आया हुआ है चलिए यहाँ पर हम रोल नमबर चेंज करके देखते हैं क्या होता है यहाँ पर मैं कर देता हूँ रोल नमबर 5 ठीक है तो रोल नमबर 5 जिनका भी है यहाँ पर उनकी पुरी डिटेल आ जाएगी average कितना है 80 38.4 ठीक है तो यहाँ पर जारा स्क्रॉल करते हैं उपर कितरा फोर जारा चेक कर लेते हैं क्या यह सही है या गलत है तो यहाँ से देख सकते हैं रोल नमबर 5 यह रोल नमबर 5 है average किया आया हुआ है 38.4 और 194 192 जो है टोटल मार्ग से देख सकते हैं सेम यही चीज मैच, कॉलम्स, वगरा वगरा की सारी कन्फूजन्स दूर हो जाएंगी तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप से शेयर कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जहां आपको बहुत सारी वीडियो मिलेंगी कंप्यूटर साइंस से देखने को ठीक है, थैंक यू फर वाचिंग देस वीडियो